मैं हूं Amish Devgan और हम इस समय ग्राउंड जीरो पे मौजूद हैं और मेरे साथ मौजूद हैं केंद्रीय मंत्री हरदीप पुरी, क्योंकि पूरा शासन प्रशासन भारतीय जनता पार्टी इस समय ग्राउंड जीरो पे मौजूद है नरेंद्र मोदी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने के लिए, और हम मौजूद हैं कर्तव्य पथ के ऊपर। यह वो पथ है जिसका नाम प्रधानमंत्री मोदी ने बदला, लेकिन विपक्ष ने बहुत से सवाल उठाए। ये वो पथ है जिस पथ पर आकर नरेंद्र मोदी ने बीते 10 सालों में इस देश में अमूल चूल परिवर्तन करा, ऐसा भारतीय जनता पार्टी कहती है। लेकिन congress और इंडिया गठबंधन कहता है कि भारतीय जनता पार्टी हिंदू मुसलमान का दाव खेल रही है, पोलराइजेशन कर रही है। 190 सीटों पर चुनाव पूरा हो चुका है, bjp अपना दिखा चुकी है और केंद्रीय मंत्री हरदीप पुरी जी मौजूद हैं। लेकिन हरदीप पुरी जी, ये कर्तव्य पथ वो है जिसका नाम भी बदला और नई संसद भी दिख रही है, और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में आपने भी यहां पर काम किया, क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, 2014 से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, आज से 50 वर्ष पहले, almost 50 years to the day, मैंने इसको राजपथ कहते थे, आज इसको कर्तव्य पथ कहते हैं।
जी, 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 जी,
मैंने इंडियन फॉरेन सर्विस ज्वाइन की थी 50 साल पहले, और मैंने देखा कि 2014 से पहले क्या हुआ था और 2014 के बाद क्या हुआ है।
जी,
ये जो आप कर्तव्य पथ शानदार देख रहे हैं, नई पार्लियामेंट बिल्डिंग देख रहे हैं, अभी नई सेंट्रल सेक्रेटेरिएट की बिल्डिंग्स आएंगी एटसेट्रा।
पार्लियामेंट देख रहे हैं, जी,
ये जो विकास का कार्य हुआ है सिर्फ इस एरिया में नहीं, देश भर में, उसके आंकड़े जो हैं 10 साल के, वो अगर आप देखा जाए तो पिछले उन्नीस सौ सैंतालीस से लेके मिलाकर वो एक तरफ हैं और ये दूसरे।
जी, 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 जी,
इसलिए विपक्ष के पास सॉलिड अचीवमेंट्स और दिखाने के लिए नहीं है, इसलिए वो जो भी हम करते हैं उस पर वो सवाल उठा लेते हैं।
जी
और चलिए
मंच तैयार है, मंच तैयार है तो जोरदार तालियों के साथ अभिनंदन करिए केंद्रीय मंत्री हरदीप पुरी जी का। तो पुरी साहब, आपका अभिनंदन है News18 पर, जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए केंद्रीय मंत्री हरदीप पुरी का। हरदीप पुरी जी, आपका एक बार फिर स्वागत है। जैसे मैंने पहले सवाल पूछा, 190 सीटों का चुनाव पूरा हो गया है, लेकिन यहां से स्थिति क्या दिखती है, क्योंकि विपक्ष कह रहा है कि पहला दौर बहुत कमजोर गया है भारतीय जनता पार्टी का, ऐसी परसेप्शन बनाई जा रही है।
देखिए, विपक्ष का कहना कि पहला फेज अच्छा गया या नहीं गया, वो तो पता लगेगा जब नतीजे आएंगे 4 जून को।
4 जून को।
पर दो चीजें मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि जो हमारे विरोधी दल हैं, जो विपक्ष की अलायंस है, india alliance, आप इनका प्रोग्राम देखें तो आप ये सवाल पूछिए कि मान लीजिए खुदा ना करे और 4 जून को जो नतीजे आते हैं उन नतीजों में निकलता है कि congress पार्टी और उनके जो सहयोगी दल है india alliance वो आ जाते हैं, तो वो क्या करना चाहेंगे 2024 से लेके आगे बढ़कर अगले डेकेड्स में क्या करना चाहेंगे।
जी,
तो दो इश्यूज मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। 1969 में इन्होंने गरीबी हटाने का नारा लगाया था और ये जो गरीबी हटाओ स्लोगन था इसको अगर एनालाइज करें तो क्या था, मैं तो भूल गया था। 1974 में मैंने आपको बताया, मैंने फॉरेन सर्विस ज्वाइन की।
जी।
इन्होंने 1963, 1974 इस एरिया में कंपल्सरी डिपॉजिट स्कीम लाए थे। मान लीजिए हमारे जो यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, इनमें से कुछ कुछ फर्स्ट टाइम वोटर्स हैं, जो भी उनके पास अगर डिपॉजिट है, जो भी पैसा है, उन्होंने कहा 18% इसको 5 साल के लिए फिक्स डिपॉजिट में रखिए।
लेकिन लेकिन एक सवाल मेरा यह है कि आपके पास कोई खटाखट खटाखट वाली स्कीम नहीं है जो महंगाई कम कर दे। rahul gandhi जी के पास है,
तो महंगाई तो नहीं, पहले तो ये बताइए कि आप रियल वर्ल्ड में रहते हैं या कि मेक बिलीव वर्ल्ड में रहते हैं? दुनिया भर में दूर।
रियल वर्ल्ड में ही रहते हैं हम लोग सब, हाथ खड़ा करिए जो रियल वर्ल्ड में रहते हैं भाई।
अच्छा,
लेकिन खटाखट खटाखट महंगाई खत्म करने की स्कीम है कोई bjp के पास? राहुल जी के पास है?
नहीं, राहुल जी की स्कीम पे मैं आ रहा हूं। पहले मैं आपको रियल वर्ल्ड का बता दूं।
जी।
6 अप्रैल को राहुल जी ने एक भाषण दिया, यह खटाखट खटाखट वहीं से आया है।
जी।
उन्होंने कहा कि जब हम सत्ता में आ जाएंगे तो हम एक्सरे करवाएंगे, दुनिया भर में जो हो रहा है इंडिया में एक्सरे करवाएंगे। एक्सरे में क्या करेंगे, पता करेंगे कितनी संपत्ति है लोगों के पास, और फिर कुछ क्रांतिकारी कदम उठाएंगे। क्रांतिकारी कदम क्या उठाएंगे कि अगर आपके पास वेल्थ है उसको रीडिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। पहली बात देखिए, एक इनहेरिटेंस टैक्स नाम की चीज है।
जी, विरासत टैक्स।
हाँ, वो पहले भी था। जब इंदिरा जी गुजर गई तो राजीव जी को, उनके बच्चों को, उनके ग्रैंड चिल्ड्रन को, इंदिरा जी को एक लाख तिहत्तर हजार डॉलर के करीब मिलना था, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि वो इनहेरिटेंस टैक्स जो लगा हुआ था वो पे करना पड़े, तो उन्होंने इनहेरिटेंस टैक्स को ही कर दिया।
वो पे करना पड़े,
तो ये एक ऐसा आउटफिट है जो अपने परिवार के लिए कानून भी बदल सकते हैं, और आज उनको पता है कि वो सत्ता में नहीं आ सकते, तो इस समय ये खटाखट खटाखट वाली मशीन लगा रहे हैं।
जी। जी। लेकिन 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 एक सवाल यह है कि अब चर्चा यह है कि वायनाड का चुनाव संपन्न हो गया, अब rahul gandhi अमेठी जाएंगे और स्मृति ईरानी को हराएंगे और वहां से फिर इसी संसद में आएंगे और प्रधानमंत्री बन जाएंगे, ऐसा congress कह रही है भाई।
पहले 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 तो जहां तक मुझे याद है, rahul gandhi जी अभी तो he is out on bail, Sonia ji और he is out on bail, और यहां से भी सस्पेंडेड है।
जी। जी।
तो यहां आने के लिए उनको या वायनाड या कहीं और से अगर इलेक्शन लड़ना चाहे वहां से जीतना पड़ेगा। जहां तक मुझे लग रहा है वायनाड में congress और लेफ्ट भी लड़ रही है, सीपीआई की एनी राजा लड़ रही है, तो मुझे लगता है वो सीट भी bjp के पास जाएगी और अगर स्मृति जी के खिलाफ लड़ेंगे तो वहां तो उनका डिपॉजिट भी फॉरफिट होगा।
राजा, लेकिन लेकिन एक सवाल है कि अगर सब कुछ इतना अच्छा जा रहा है तो फिर 2006 का डॉक्टर मनमोहन सिंह का बयान उठाने की क्या जरूरत थी, जिसमें प्रधानमंत्री ने कोट करा डॉक्टर मनमोहन सिंह को और कहा कि मनमोहन सिंह ने बोला था कि संसाधनों पर जो पहला राइट है वो एक खास कम्युनिटी का है, जो प्रधानमंत्री मोदी ने बात बोली। जेपी नड्डा ने भी आज 2009 के वीडियो को डॉक्टर मनमोहन सिंह के कोट किया। क्या आपको लगता है, और क्या आपको लगता है जो bjp आरोप लगा रही है, अगर congress शासन में आएगा तो OBC, SC, ST, India alliance अगर शासन में आएगा तो ओबीसी, एसटी, एससी इनका आरक्षण समाप्त कर देगा और मुस्लिम्स को देने जा रहा है, ऐसा आरोप bjp लगा रही है।
देखिए देखिए पहले बात तो congress अगर पावर में आएगी, ऑफिस में आएगी, तो मेरे हिसाब से तो इम्पॉसिबिलिटी है। इनकी पिछली बारी कुछ चालीस बयालीस सीटें थी, फिफ्टी थी, अच्छा इस साल चालीस बयालीस ही आएंगी।
52 थी सर।
तो इसलिए मैं ये आपको ये कह रहा हूं कि ये हम ऐसी बात नहीं करें। पहले हमने ये मुद्दा नहीं उठाया, मैं आपको ये बताना चाहता हूं। हमने बात इसलिए की क्योंकि ये हमारे जो युवा नेता है लोकप्रिय rahul gandhi जी, इन्होंने मुद्दे उठाए, उससे ये मुद्दे उठे। मैं
अच्छा, उन्हें युवा मानते हैं आप अभी भी?
नहीं, युवा की परिभाषा क्या है? अब मैं, मेरी बहत्तर साल उम्र है, मैं भी अपने आप को यंग फील करता हूं। So age is only a state of mind.
Okay okay,
पर इसकी भी उम्र कुछ पचास होगी कि नहीं?
50 50 तो प्लस ही है।
तो पर ये तो अभी रीलॉन्च हो रहे हैं ना, तो ये अनदर फॉर्म ऑफ यूथ में रीलॉन्च हो रहे हैं।
जी।
नहीं, मैं मैं आपको बताना चाहता हूं डॉक्टर मनमोहन सिंह ने क्या कहा था और कब कहा था, और एक बार नहीं कई बार कहा था। उन्होंने ये कहा था जब वो प्रधानमंत्री थे that the minorities, particularly the Muslim minority, has the first right on the nation's resources.
ji.
ये उन्होंने कहा था, ये उन्होंने कभी डिनाई नहीं किया। और उसके बाद इनमें से कई लोगों ने कहा कि जो ओबीसीज को कंसेशन या रिजर्वेशन जो भी आप कहें वो वहां से लेके उस पर्टिकुलर कम्युनिटी में देने चाहिए। मैं उस चीज के साथ लड़ नहीं रहा, वो तो उन्होंने कहा था, उस समय भी हमें ज्ञान था इसके बारे। आज उसकी क्या इंप्लीकेशन है? आज उसकी इंप्लीकेशन ये है कि जब राहुल जी ने ये स्टेटमेंट की कि मैं एक्सरे करवाऊंगा, खटाखट गरीबी कम करूंगा, तो उस गरीबी कम करने के कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने ये कहा है कि अगर आपके पास से पंद्रह सौ रुपए हैं तो मैं बांट दूंगा दस लोगों के बीच में।
जी।
तो ये हुआ है, और उसमें फर्स्ट राइट वो किसी माइनॉरिटी कम्युनिटी को देंगे।
लेकिन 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 एक सवाल खड़ा हो रहा है, प्रधानमंत्री की इलेक्शन कमीशन में शिकायत भी हुई है, नोटिस भी हुआ है, एक विपक्ष की ओर से यह बात है और ये बात यह है कि हिंदू मुसलमान करने का चुनाव को प्रयास है, पोलराइज करने का प्रयास है।
देखिए, हमारी तरफ से कोई पोलराइजेशन नहीं करने का प्रयास है और ना ही हम कर रहे हैं। करते ये खुद हैं, जब हम उनको पॉइंट आउट करते हैं उनकी फॉल्ट लाइन में कि आपने ये कहा, उस समय ये आके कहते हैं ये तो पोलराइज कर रहे हैं।
लेकिन एक प्रश्न और है, ईवीएम को लेकर बड़े सारे सवाल उठते हैं। आज आज ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है।
तो वो तो सुप्रीम कोर्ट का निर्णय मिल गया आपको, मिल, मिल, मिल गया। देखिए क्या करते हैं। अच्छा, ईवीएम, आप में से फर्स्ट टाइम वोटर्स कितने हैं? ये हुई ना बात, बहुत सारे।
बहुत सारे हैं जी, बहुत सारे हैं
देखिए, आप जब भी वोट डालने जाएंगे आप इस सवाल को ले चलना। क्यों? क्योंकि जब भी congress पार्टी किसी राज्य में चुनाव जीतती है, आप देखिए ईवीएम कब इंट्रोड्यूस हुए, कभी वो ईवीएम के बारे में बात नहीं करती, पर जब भी वो चुनाव हारती है तो वो कहती है कि ईवीएम फॉल्टी है। Now EVM can either be faulty और it can be right, पर ये नहीं, it can not be dependent on कि congress पार्टी जीती तो ईवीएम ठीक हो गया। देखिए आज ये, ये मामला जो है कई बार it has been taken up और आज सुप्रीम कोर्ट के सामने गया and Supreme Court has laughed it out of court.
जी। मैं कुछ ऑडियंस के क्वेश्चंस ले लेता हूं। ऑडियंस के लोग आप यहीं खड़े रहिए, मैं ऑडियंस के कुछ सवाल ले लेता हूं। कौन सवाल पूछना चाहता है सर से? अपना सवाल पूछे। जी जी जी, क्या सवाल है आपका?
bjp चुनाव से पहले बोल रही थी अब की बार 400 पार, लेकिन जब पहला चरण का चुनाव हो गया उसके बाद bjp की तरफ से ऐसी रैली, ऐसी कोई बयान नहीं आया, तो क्या bjp घबरा गई है पहले चरण?
bjp घबरा गई है। और क्या सवाल है आपका?
मेरा सवाल है कि bjp के पास कैसी वॉशिंग मशीन है कि जो भी इनमें जाता है वो साफ सुथरा हो जाता है, जैसे अजीत पवार जी है ना, हेमंत बिस्वा जी, वो सब।
बढ़िया सवाल, बढ़िया सवाल, बढ़िया सवाल।
सर bjp अहम मुद्दों को पे चुनाव क्यों नहीं लड़ रही, मुद्दों को भटका क्यों रही है?
देखिए बहुत अच्छे सवाल है।
मुद्दों को भटका कर ये पुरी साहब, ये फर्स्ट टाइम वोटर्स के सवाल हैं, जवाब।
नहीं नहीं, पहले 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 तो मुझे ये तीन का जवाब दे देना चाहिए, मगर मैं भूल जाऊंगा।
जी जी जी, छोटे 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 जवाब।
पहला सवाल आपका क्या था? नहीं नहीं, पहला सवाल आपका क्या था कि bjp
क्या फर्स्ट राउंड के अंदर क्या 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 bjp की सीटें कम आ रही हैं?
फर्स्ट नहीं, सो, सो क्या है? देखिए पिच, पिच, नहीं नहीं, कम नहीं आ रही। मैं आपको जरा थोड़ा सा इसका एक्सप्लेनेशन दे दूं।
जी।
पिछले चुनाव में 2019 के चुनाव में हम सब ती, हमारे 303 सीट थी। अगर उसमें 10% हमारी ज्यादा आती है तो 330 हो जाती है, 15% ज्यादा आती है तो 345 हो जाती है। और हमारे जो एलाइज हैं nda के, उनके 30-40 भी हो जाते हैं, हम 370 380 हो जाते हैं।
जी,
400 एक सेंटिमेंट है। अगर आपको 380 जीतनी है तो आप ये नहीं कहेंगे 350। अगर आपको 380, अब जैसे मैं, मेरी डॉटर्स कहती हैं कि जब मैं अपने आप को कहता हूं कि मैं इतने साल का हूं, तो कहते हैं आप ये आधा अगर 4 महीने रह ले तो आप एक साल आ, आगे कर लेते हो।
तो मतलब आएंगी 380, बोल 400 रहे हैं।
तो नहीं नहीं, मैं देखिए देखिए जब चुनाव शुरू होता है तो एक परसेप्शन सेटिंग होती है।
जी
उस हमने कहा इस बार 400 पार होगा, इसी बार 400 पार, बट पहले राउंड के बाद हमने जो देखा है और आज सेकंड राउंड के बाद मुझे लगता है हम उसी फिगर पे जा रहे हैं, पर वो 400 होगा या 380 होगा वो तो नतीजे बताएंगे।
जी, लेकिन लेकिन एक सवाल और आया कि bjp के पास ऐसी कौन सी वॉशिंग मशीन है जो खटाखट सफाई करके दे देती है?
नहीं, ऐसा है नहीं, नहीं, आपने तो अभी आपको तो वॉशिंग की जरूरत ही नहीं है, आप तो बिल्कुल साफ दूध के धुले हो, अभी तो आप पॉलिटिकल लाइफ में आ रहे हो।
ऐसी कुछ है तो बताइए, ये लोग भी इस्तेमाल करें उसका।
होता क्या है कि हमारे यहाँ आप कोयम्बटूर में रह रहे हो तो आप बठिंडा में सेटल करने जा रहे हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। आज आप एक पार्टी में हो, आप दूसरी पार्टी में जा रहे हो, कोई बात नहीं। हमारी एक कंडीशन होती है कि आप अगर भाजपा को ज्वाइन कर रहे हो, आपका जो आपकी विचारधारा है, Nation फर्स्ट, वैल्यू सिस्टम, अगर उसको मीट करते बाहर जाए।
जी
आप ये देखिए, वो कहते हैं जी ईडी के जो सारे केस, अरे भाई जो भी ईडी केसेस इन्वेस्टिगेट करती है उसमें सिर्फ तीन परसेंट पॉलिटिकल है। आप मेरे को ये बताएं कौन सा आदमी, कौन सा पॉलिटिकल वर्कर किसी और पार्टी से आया हमारे बीच और उसकी व्हाइट वॉशिंग हो गई है?
जी,
ऐसा नहीं होता। अगर केसेस हैं तो केसेस चलेंगे।
लेकिन लेकिन ये अजीत पवार, अजीत पवार आपको लगता है कि वो देश बनाने के लिए निकले हैं अजीत पवार साहब?
नहीं अजीत, अब अब अजीत नहीं,
क्या आपको लगता है, क्या आपको लगता है अशोक चौहान जो कि आदर्श कैंप के आरोपी थे वो देश बनाने के लिए निकले हैं?
नहीं, नहीं, आप अब मैं आपसे ये सवाल पूछा, rahul gandhi क्या देश बनाना चाहते हैं स्पेन में रह के?
ये कई सारे नाम हैं।
नहीं, ये क्या सवाल है? अरे कोई नहीं, rahul gandhi जी ने सोनिया गांधी जी क्या जान, जान के इटली से आए इंडिया का देश बनाने के लिए? ये क्या सवाल है?
जी
देखिए, अजीत चौहान, अजीत पवार जो भी है, ये पॉलिटिकल पर्सनालिटीज हैं। अगर ये आए हमारी तरफ तो जिसने भी निर्णय लिया वो सोच समझ के लिया होगा।
जी जी बिल्कुल। आखिरी आखिरी राउंड है। आ, पंजाब की मैं बात करना चाहूंगा आपसे। अकालियों के साथ आपका समझौता नहीं हुआ, बात बनते बनते रह गई या खेल कुछ और है?
आपको, आपको क्या इसमें
क्योंकि भगवंत मान कह रहे हैं इस बार तेरह की तेरह में आम आदमी पार्टी है, congress कह रही है तेरह की तेरह में हम हैं।
नहीं, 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 भगवंत मान को ये पूछिए कि वो जो केजरीवाल जी के साथ और मंत्री कौन है अंदर और कौन जाने वाले हैं, उनको उस चीज की चर्चा करनी चाहिए। बाकी मुझे अमीश जी, आपको पता है मैं आपका एडमायरर हूं, पर आपकी प्रश्न में मुझे लगा कि थोड़ी आपको पंजाबी के अंदर ना अफसोस है कि नहीं हुआ गठबंधन।
जी।
मुझे लग रहा है, नहीं, नहीं लग रहा, नहीं, नहीं, मुझे लग रहा है, मैं, नहीं, मेरे को तो बड़ा रिलीफ हुआ, मैं आपको बताता हूं, रिलीफ नहीं हुआ, मैं तो बहुत खुश हूं।
नहीं नहीं, मैं, मैनू क्यों अफसोस होएगा, क्योंकि मैं भी पंजाबी समझदा। अच्छा, ब-, बड़ा रिलीफ होया तुहानू, कहीं आपने तो गठबंधन नहीं होने दिया,
नहीं, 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 सुनिए, मैं कौन होता हूं? मैं तो एक भाजपा का कार्यकर्ता हूं। इस समय मैं मंत्रालय में, मंत्रिमंडल में शामिल हूं। देखिए ऐसा है, और 117 की असेंबली है वहां पे, हमें अकाली 23 सीट से ज्यादा लड़ने ही नहीं देते थे। वहां पे 13 पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी है लोकसभा की, हम सिर्फ हमें 3 लड़ने देते थे। हम उस गठबंधन में जूनियर पार्टनर थे और किसी भी गठबंधन में जो जूनियर पार्टनर होता है वो घाटे में रहता हो, उसके लिए घाटे का सौदा होता है। इसलिए मुझे बड़ी खुशी है। इस बार क्या होगा, पिछली बारी हम 2 लोकसभा सीट थे, इस बारी कम से कम 3 गुना आएंगे। और दूसरा, अकालियों ने जो काम किया, रेते, रेती की डकैती, नशे की डकैती और किस्म का करप्शन, मैं लोगों का नाम नहीं लेना चाहता हूं, उनके साथ गठबंधन में रहने के कारण हमारी भी छवि खराब हुई, इसलिए तो मुझे बड़ी खुशी है वह गठबंधन नहीं हुआ।
ये बड़ा ऐलान है। जी ठीक है, बिल, बिल्कुल। आखिरी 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 एक दो सवाल है और वो है, एक तो अरविंद केजरीवाल के आप लोग पीछे क्यों पड़े हैं? उन्हें मीठा भी नहीं खाने देते, आम भी नहीं खाने देते, जेल और भिजवा दिया है, ये अन्याय नहीं है आपको लगता है?
देखिए, देखिए, जेल हमें भिजवाना होता तो दूसरी बात होती। एक अरविंद केजरीवाल जी रामलीला मैदान में 2013 में एक बड़े अन्ना हजारे जी की एक बड़ी प्रोटेस्ट मूवमेंट में भाग लिया उन्होंने करप्शन के खिलाफ।
जी जी, करप्शन के खिलाफ।
और जब उन्होंने उस समय कहा था हम शराब के खिलाफ हैं, हम राजनीति के खिलाफ हैं, हम कोई राजनीतिक दल नहीं बनाएंगे, फिर क्या किया? और जो जिसके खिलाफ वो करप्शन का एलिगेशन कर रहे थे उनके गले मिल गए, और शराब जिसके खिलाफ थे उसमें इतना बड़ा घोटाला कर दिया, हमने नहीं किया। ये जैसे वेस्ट बंगाल में एक टीचर स्कैम हुआ, 24,000 टीचर जो इलीगली भर्ती हुए, वहां पे किसी ने कहा था तो कोर्ट ने जा गया, कोर्ट ने कहा कि इसकी जांच की जाए, तब ईडी आए।
जी।
यहां पे 9 बार ईडी ने बुलाया उनको, समन्स किया, पर केजरीवाल जी ने कहा मैं व्यस्त हूं, मैं यहां बिजी हूं, वहां बिजी हूं। नॉर्थ नाइन्थ टेंथ में गए, फिर एक कोर्ट गए, बेल के लिए नहीं गए। Section 19 of the prevention of money laundering act और दिल्ली हाई कोर्ट की वो जो जज हैं उन्होंने जो जजमेंट दी है, मैं आप चाहूंगा आप लोग सब उसको पढ़ें।
जी, लेकिन लेकिन
उन्होंने कहा Kejriwal individually as chief minister and Kejriwal as Aam Aadmi Party convener, he sought kickbacks.
आपके आपके वन आपके वन लाइनर्स बड़े फेमस होते हैं, तो हमने एक सोचा आपके साथ रैपिड फायर राउंड ही कर लें और हम आपके साथ चार नेताओं के नाम लेंगे और मुझे उम्मीद है कि आप एक एक लाइन में एक एक शब्द में उसका जवाब देंगे।
इन्होंने खुद घूस मांगी है, इसलिए कर ले। ये बता मुझे क्या जवाब देना होगा नेता का?
जी जी, नेता के बारे में एक एक शब्द एक एक लाइन बोलनी होगी और आप बोलिए बोलेंगे तो बेहतर है।
हाँ, हाँ।
पहला नाम जो मैं लेने जा रहा हूं वो है Sunita Kejriwal।
Dying to assume leadership of Aam Aadmi Party.
Okay, चलिए अब मेरा अगला अगला नाम है आपके सामने Priyanka Gandhi Vadra।
Could have been launched, but was not launched.
Okay, अब तीसरा नाम है मेरे पास सुखबीर सिंह बादल। कुछ तो बोलना पड़ेगा भाई इस पे, ऐसे तो नहीं चलेगा, और पंजाबी में बोलना पड़ेगा। आपकी चुप्पी बहुत कुछ बता रही है।
बस वही मेरा रिस्पॉन्स है।
जी चलिए, आप उसमें कुछ बोलना नहीं चाहते। चलिए, last and the final name Rahul Gandhi.
A startup that has been launched many times, this is the last occasion, last chance for a relaunch.
चलिए, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ इस मंच पे आए और इस युवा पीढ़ी के साथ ने साथ आपने इंटरेक्ट किया और इनके सवालों के भी जवाब देने का प्रयास करा। थैंक यू सो मच और ऑल द बेस्ट आपको चुनावों के लिए।
Thank you very much, thank you, God bless all of you.
Let the best party win, जो भी बेहतर हो वो जीत कर आए।
मैं सिर्फ एक चीज कहना चाहूंगा, जो माननीय प्रधानमंत्री जी का दो हज़ार सैंतालीस विकसित देश का संकल्प है, they are the true inheritors of that. They will shape the Viksit Bharat. So best of luck and God bless all of you.
Thank you sir, thank you.